मैं आपके साथ जायसवाल सर। दोस्तों बात करेंगे CTET january 2024 एग्जाम में paryavaran evs कंसेप्ट की बात करेंगे, उन सभी टॉपिक्स की बात करेंगे। सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी क्लास चल रही है और सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे हम paryavaran evs का जो पहला चैप्टर परिवार फैमिली का है, इससे संबंधित पूरा evs NCERT pattern पर पूरा निचोड़ करेंगे। इन्वायरमेंट स्टडीज़ की बात करेंगे, हर बार पेपर में आने वाले प्रश्नों को भी बात करेंगे और टीटी एग्जाम में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों की बात करेंगे। इसके साथ साथ 11:30 में हमारी सीडीपी बाल विकास की क्लास होती है सुबह मॉर्निंग में, और शाम को सेवन पी एम में आपकी evs paryavaran की क्लास होती है। तो दो क्लासें आज की कंफर्म हो चुकी हैं, तो ये ज्वाइन कीजिए आप लोग डेली। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले हम फैमिली परिवार का जो चैप्टर है, इस चैप्टर इस चैप्टर से जो है जो आपके परिवार की परिभाषाएँ पूछी जाती हैं, इसमें आपके मैकाइवर का पेज और क्लेयर के अनुसार दो चीज़ें होती हैं, परिवार की विशेषताएँ होती हैं, परिवार के प्रकार पूछा जाता है, संयुक्त परिवार एकल परिवार ये पूछा जाता है, संयुक्त परिवार में दादा दादी चाचा बुआ ताई ये सब की बात होती है, और किसी एक परिवार के पेड़ के रूप में दर्शाया जा सकता है जिसे पारिवारिक वृक्ष कहते हैं। इसके साथ ही तो चलिए अब प्रश्नों की बात कर लेते हैं। प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है, जिसमें से परिवार फैमिली से हमारा जो स्क्रीन पर पहला प्रश्न है, स्क्रीन पर दिया गया है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत में लड़के व लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु कितनी होती है। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन सिंपल सा प्रश्न है, गलती हम क्या कर देते हैं यहाँ पे, लड़का और लड़की में गलती हो जाती है। पहले लड़का दिया गया यानी 21 जो पहले दिया गया होगा <clears throat> और लड़की में 18, तो जो 21 18 वाला करना, हम गलती से 18 21 वाला भी कर देते हैं, या पहले लड़की और लड़का दे दिया जाएगा, तो इनमें कन्फ्यूजन हो जाता है, ये चीज़ें ध्यान देना है। हम सभी लोग जानते हैं हिंदी हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार भारत में लड़के व लड़कियों के विवाह की न्यूनतम आयु 21 से 18 वर्ष मानी गई। इसके हिंदी विवाह जो अधिनियम 1955 है उसके अकॉर्डिंग। इसके बाद आपका दूसरा प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, परिवार एक इकाई होता है जिसमें माँ पिता और उनके दो बच्चे होते हैं, यह कथन किस प्रकार का होगा? ये सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। सही नहीं है क्योंकि इस कथन से या इस कथन में यह स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक होते हैं। सही नहीं क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। सत्य है क्योंकि यह किसी आदर्श परिवार का आकार है। देखिए आप सभी लोग जानते हैं परिवार एक इकाई होते हैं जिसमें माता पिता और उनके दो बच्चे होते हैं। यह कथन सही नहीं क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं तथा परिवार का केवल एक ही प्रकार में वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। According to option C option हमारा करेक्ट हो जाएगा। नो डाउट सभी लोग समझ गए हैं।
ठीक है, क्योंकि देखिए परिवार में भिन्न भिन्न समाजशास्त्रियों का मानना है कि परिवार में केवल माता पिता बच्चों को सम्मिलित होना गलत है, परिवार में और भी होते हैं। परिवार के प्रकार भी आप लोग जानते हैं, संयुक्त परिवार, एकल परिवार, फिर में एकल परिवार के कारण, रीजन, सारा कुछ ये एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों बच्चे को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? परिवार से, विद्यालय से, सांस्कृतिक केंद्र से, धार्मिक केंद्र से। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है CTET एग्जाम को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। एनसीईआरटी पैटर्न पर evs paryavaran की तैयारी करना है तो हर एक क्लास दोस्तों इंपॉर्टेंट आपकी होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे ए टू जेड आपको बात की जाएगी जो एग्जाम में पूछे जाते हैं या एग्जाम में पूछे गए हैं। तो बच्चे को समाजीकरण का पहला पाठ कहाँ से प्राप्त होता है? वह दोस्तों परिवार से ही प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? परिवार। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि परिवार बालक का प्राथमिक विद्यालय माना जाता है, जहाँ वह अनौपचारिक शिक्षा ग्रहण करता है। तो बालक जो है अनौपचारिक शिक्षा कहाँ ग्रहण करता है? अनौपचारिक रूप से परिवार से ग्रहण करता है। और समाजीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत किससे होती है? तो परिवार से ही होती है, और इसलिए परिवार को समाजीकरण का पहला पाठशाला भी कहा जाता है। इसके बाद आपका अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है प्राथमिक समाजीकरण क्या होता है? शुरुआती आयु में परिवार मित्रों से सीखना, किशोर अवस्था में समाज से सीखना, प्राथमिक स्तर पर समाज से सीखना, शिक्षकों के अनुसरण करना। देखिए प्राथमिक समाजीकरण पूछा जा रहा है। प्राथमिक समाजीकरण जो होता है वह शुरुआती आयु में परिवार एवं मित्रों से सीखा जाता है। जी हाँ, समा-, प्राथमिक जो समाजीकरण बच्चा बालक सीखता है, विद्यार्थी सीखता है, वह शुरुआती में परिवार और मित्रों से सीखता है। First option is the right answer. और समाजीकरण की जो प्रक्रिया हो-, होती है वह जीवन पर्यंत चलती है, ये भी जान लीजिए। एग्जाम में प्रश्न आ सकता है, सामाजिक समाजीकरण की प्रक्रिया चलती है कुछ समय के लिए, सीमित समय के लिए, बचपन का तक चलती है, विद्यालय में चलती है, तो ये जीवन पर्यंत समाजीकरण, क्योंकि जब हम आप समाज में रहेंगे, जब हम समाज तक रहते हैं तो समाजीकरण की प्रक्रिया चलती रहती है। एकल परिवार से दोस्तों तात्पर्य क्या होता है आप सभी लोग जानते हैं। वर्ष 1950 के बाद बना परिवार एकल परिवार होगा। परिवार जिसमें माता पिता उनके बच्चे हों वह एकल परिवार होगा। संपूर्ण परिवार जिसमें माता पिता उनके माता पिता बच्चे एवं दादा दादी हों या केवल पति पत्नी। देखिए एकल परिवार से तात्पर्य क्या होता है? एकल परिवार मतलब परिवार में माता पिता और उनके केवल बच्चे हो, ये एकल परिवार होता है। लेकिन संपूर्ण परिवार जिसमें बच्चे, उसके माता पिता, दादा दादी, बुआ ताई, अगर ये सब हैं तो ये संयुक्त परिवार होगा। लेकिन प्रश्न हमारा कह रहा है एकल परिवार, तो एकल परिवार मतलब जिसमें माता पिता और उनके बच्चे होते हैं, इस प्रकार के परिवार को एकल परिवार कहा जाता है।
और संयुक्त परिवार के विघटन के परिणाम स्वरूप ही एकल परिवार का अस्तित्व में लगातार बढ़ रहा है। एकल परिवार के अंतर्गत माता पिता उनके अविवाहित बच्चे आते हैं, ये भी ध्यान दीजिए, अविवाहित बच्चे ध्यान दीजिएगा। यह परिवार बहुत छोटा और सुखी परिवार माना जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं दिया गया है? देखिए दोस्तों, एकल परिवार दहेज प्रथा सामान्य बात है, एकल परिवार में बाल श्रम सामान्य बात है, दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयां हैं, या दहेज तथा बाल श्रम शहरों में सामान्य बात है। देखिए, दहेज तथा बाल श्रम एक सामाजिक बुराइयां हैं, यह हमारा कथन सही दिया। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, भारत में बाल विवाह निषेध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो भारत में बाल विवाह निषेध अधिनियम कब पारित हुआ है? 2006 में, 8 में, 11 में या उन्नीस सौ सत्तानवे में? सभी कमेंट कीजिएगा। ये किसी न किसी का डेट ऑफ बर्थ है या आपके बच्चे का डेट ऑफ बर्थ हो सकता है। तो भारत में बाल विवाह निषेध अधिनियम जब पारित हुआ था वह कहलाता है 2006। जी हाँ दोस्तों, भारत में बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 में पारित किया गया, जबकि 1 नवंबर 2007 को लागू हुआ था। <clears throat> तो दोनों चीज़ें समझना है कि बाल विवाह निषेध अधिनियम पारित कब हुआ और लागू कब हुआ। अगर लागू पूछा जाएगा तो 1 नवंबर 2007 और पारित हुआ 2006 में, दोनों चीज़ें समझ लेना है। दोस्तों, कौन सी विशेषताएं परिवार की नहीं होती? आप सभी लोग जानते हैं, कम से कम दो भिन्न लिंग वाले वह साथ होने चाहिए। भिन्न लिंग मतलब मेल फीमेल, तभी तो परिवार बोला जाएगा। प्रत्येक सदस्य की आय भिन्न जमा की जाती हो, तो ये दोस्तों परिवार की विशेषता नहीं है। वे समान आवास, भोजन, समान सामाजिक क्रियाओं का उपयोग करते हों, बिल्कुल सही बात है। सुरक्षा एवं बच्चों का साझा उत्तरदायित्व, तो ये भी सही बात है। तो इनमें से कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है कि प्रत्येक सदस्य की आय भिन्न जमा की जाती हो। परिवार की आय विशेष, जो प्रत्येक सदस्य की आय जो है भिन्न नहीं जमा की जाती, किसी एक पार्टिकुलर व्यक्ति के पास जमा हो जाती जो घर का मालिक मुखिया कहलाता है। ठीक है, वह एक परिवार की विशेषता होगी। इसके बाद बात कर लेते हैं अगला प्रश्न जो कि इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, शारदा एक्ट का संबंध इनमें से किससे है? बाल विवाह से, दहेज प्रथा से, बाल श्रम से या अनिवार्य शिक्षा से हो जाता है। कि बाल शारदा एक्ट का संबंध आपके बाल विवाह से होता है। जी हाँ दोस्तों, शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस, ये डेट याद रखिएगा। शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस का संबंध बाल विवाह से संबंधित है, जिसमें विवाह के लिए लड़कों और लड़कियों की आयु का निर्धारण किया गया था। देखिए, शारदा एक्ट के संबंध जो है लड़कों की आयु 18 वर्ष की गई थी और लड़कियों की आयु 14 वर्ष की गई थी। किसके एक्ट के अकॉर्डिंग? शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस के अकॉर्डिंग।
पहले कितनी थी? अठारह और चौदह। ये दोनों चीज़ों को भी समझते जाना है। अगला है सामाजिक बुराइयों को उदाहरण क्या है दोस्तों? तो सामाजिक बुराइयों के जो उदाहरण हो जाती है, दहेज भी है, बाल विवाह भी है और बाल श्रम भी है। तो उपरोक्त सभी जो ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, इसके अंतर्गत बाल विवाह, दहेज प्रथा, बाल श्रम, ये सारी हमारी सामाजिक बुराइयां कहलाती हैं। इसके बाद बात करेंगे अगले प्रश्न। अगला प्रश्न जो स्क्रीन पर है, ये सारे क्वेश्चन अब आप जो करेंगे सारे संभावित प्रश्न आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से ध्यान दीजिएगा। तो प्रश्न हमारा क्या पूछा जा रहा है? प्रश्न दिया गया दोस्तों कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है जिसका संबंध होता है, ये किसका कथन है? मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये किसका कथन है? तो मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये आपका किसका कथन होता है? महात्मा गांधी, अरस्तु, मैकाइवर या क्रो का। तो राइट ऑप्शन होगा अरस्तु। जी हाँ, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, किसका कथन है? अरस्तु का कथन है। इसके साथ ही किस प्रकार के परिवार में कलह की संभावना जो है सबसे कम होती है? तो किस प्रकार के परिवार में कलह की जो संभावना सबसे कम होती है? कलह की संभावना सब होगी, यानी कि उसमें जन जो व्यक्ति होंगे वह कम होंगे, तब संभावना भी कम होगी। एकल परिवार, मात्रात्मक परिवार, संयुक्त परिवार, पित्रात्मक परिवार, ये भी मात्रात्मक पित्रात्मक, इनके बारे में बात करेंगे। लेकिन इस प्रकार के परिवार में कलह की संभावना जो सबसे कम होती है, सभी लोग बताइए इसमें राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? <clears throat> किस प्रकार के परिवार में कलह की संभावना जो है सबसे ज़्यादा रहती है? देखिए सबसे कम एकल परिवार में रहती है, लेकिन सबसे ज़्यादा कलह संयुक्त परिवार में होती है। ठीक है, दोनों चीज़ों समझना। एकल परिवार के सदस्य अधिक आत्मनिर्भर रहते हैं, यह कथन है। आंशिक रूप से सत्य है, बिल्कुल असत्य है, पूर्ण रूप से है, इनमें से कोई नहीं। देखिए एकल परिवार के सदस्य अधिक आत्मनिर्भर रहते हैं, ये जो कथन हमारा हो जाता है ये हमारा पूर्ण रूप से सत्य हो जाता है। क्यों हो जाता है आप सभी लोग जानते हैं। परिवार की विशेषता नहीं है। देखिए विवाह और यौन संबंध ये परिवार की विशेषता नहीं होती है। समाज विरोधी कार्य करना, विवाह यौन संबंध ये परिवार की विशेषता होगी। वंश परंपरा, सार्वभौमिक संगठन, ये तीनों हमारे परिवार की विशेषताएं होंगी। लेकिन समाज विरोधी कोई कार्य कर रहे हैं तो ये आपके परिवार की विशेषता नहीं होती। इसलिए according to questions B option is the right answer. तो प्रश्न को समझना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। भारतीय संविधान में प्रत्यक्ष रूप से किसके ऊपर चर्चा किया गया है? मादक पदार्थ, दहेज प्रथा, बाल श्रम या सती प्रथा। तो भारतीय संविधान में प्रत्यक्ष रूप से जिसके ऊपर चर्चा की गई है वह हमारा कहलाता है बाल श्रम। क्या हो जाएगा दोस्तों? बाल श्रम इज द राइट आंसर.
अगला, सती प्रथा के विरुद्ध सर्वप्रथम प्रयास किसने किया? महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय जी, दादा भाई नौरोजी जी, राजेंद्र प्रसाद जी। तो दोस्तों सती प्रथा के विरुद्ध सर्वप्रथम जिसने प्रयास किया था वह हमारे राजा राम मोहन राय। जी हाँ, B option is the right answer. अगला प्रश्न, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम कब बना? उत्तराधिकार अधिनियम सभी लोग समझ रहे हैं। तो हिंदू उत्तराधिकार जो अधिनियम बना था दोस्तों वह आप बना था 1956 में। कब बना था? हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम कब बना? 1956 में बना। बालक के सर्वप्रथम समाज में आपस में मिलजुल कर रहने की शिक्षा दी जाती है, राष्ट्र, पड़ोस, समाज या परिवार। देखिए बालक को सर्वप्रथम समाज में आपस में मिलजुल कर रहने की शिक्षा दी जाती है, वह हो जाएगा परिवार। किसके किसके द्वारा? परिवार के द्वारा शिक्षा दी जाती है। समाज की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो समाज कहाँ से प्रारंभ होता है? माता पिता और बच्चे <coughs> बच्चे से प्रारंभ होता है। <coughs> आज अर्थात समाज की सबसे छोटी इकाई हमारा परिवार, फैमिली होता है। अगला प्रश्न, जिस परिवार में सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक दायित्वों के क्षेत्रों में पुरुषों की अपेक्षा स्त्रियों की प्रधानता होती है, तो पुरुषों पुरुषों की अपेक्षा अगर स्त्रियों की प्रधानता होगी वहाँ पे मातृसत्तात्मक परिवार होगा। कौन सा कहला जाएगा? मातृसत्तात्मक परिवार कहला जाता है। और अगला है, ऐसे परिवार जिसमें परिवार की सत्ता किसी पुरुष सदस्य के हाथ में होती है, तो इस प्रकार के परिवार को पितृसत्तात्मक परिवार कहा जाता है। तो मात्रात्मक परिवार, मातृसत्तात्मक और पितृसत्तात्मक, दोनों चीज़ों को आपने समझ लिया। दोस्तों वेस्टमॉर के अनुसार प्रारंभिक परिवार किस प्रकार के होते हैं? तो वेस्टमॉर के अकॉर्डिंग जो प्रारंभिक परिवार होते हैं वह एक विवाह के रूप में होते हैं। अगला प्रश्न है, परिवार के सदस्यों में मतैक और निष्ठा का समाप्त हो जाना, संबंधों का टूट जाना, पृथकता में विकास हो जाना क्या कहलाता है? सामूहिक विघटन, पारिवारिक विघटन, व्यक्तिगत या तलाक। तो परिवार के सदस्यों में मतैक और निष्ठा का समाप्त हो जाना, संबंधों का टूट जाना, पृथकता में विकास हो जाना, ये हमारा क्या कहलाता है? तो ये दोस्तों हमारा कहला जाता है पारिवारिक विघटन। B option is the right answer. अगला प्रश्न है, परिवार की संपत्ति में परिवार के सभी सदस्य अधिकार जन्मजात होता है, किस नियम के अकॉर्डिंग? मिताक्षरा, दाय भाग, प्रवर का नियम, सपिंड का नियम। तो परिवार की संपत्ति में परिवार के सभी सदस्य का अधिकार जन्मजात होता है, यह हमारा मिताक्षरा के नियम के अकॉर्डिंग है।
निम्न में से कौन एक संयुक्त परिवार को कायम रखने के लिए उत्तरदायी होता है? समाजवाद, व्यक्तिवाद, ग्रामीणवाद या नगरीवाद? तो दोस्तों एक संयुक्त परिवार को कायम रखने के लिए जो उत्तरदायी हमारा हो जाता है वह हमारा ग्रामीणवाद होता है। कौन सा होगा? ग्रामीणवाद। अगला प्रश्न है, मनु के मतानुसार कौन सा विवाह सर्वोत्तम है? पिशाच, ब्रह्म, गंधर्व या राक्षस? जी हाँ दोस्तों, तो मनु के मतानुसार जो विवाह सर्वोत्तम होता है वह हमारा होता है ब्रह्म विवाह। जी हाँ, मनु के अकॉर्डिंग जो विवाह सर्वोत्तम माना जाता है वह कहलाता है ब्रह्म विवाह। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम के आधार पर हिंदू विवाह को एक सामाजिक समझौता माना जाता है? विशेष विवाह अधिनियम 1950, हिंदू विवाह विच्छेद अधिनियम 1955, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956, आर्य विवाह अधिनियम 1936। तो किस जिस अधिनियम के आधार पर हिंदू विवाह को एक सामाजिक समझौता माना जाता है वह हमारा कहलाता है हिंदू विवाह एवं विवाह विच्छेद अधिनियम 1955। तो दोस्तों ये था आपके ctet evs के परिवार फैमिली का चैप्टर। सारे चैप्टर हमने इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन, सारे टॉपिक को कवर कर लीजिए। यहाँ किसी भी प्रश्न पर, इस टॉपिक पर आपको प्रॉब्लम्स है कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में सारे प्रॉब्लम सॉल्व किए जाएंगे। कोई भी डाउट है पूछ सकते हैं बेफिक्र, क्योंकि आपका अपना टीटी फैमिली है। आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। और डेली सेवन पी एम में आपको आना है, लाइव क्लास के माध्यम से evs class ज्वाइन करना है। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपके अगली मॉर्निंग में सीडीपी क्लास के साथ। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।